Hello friends, welcome to all in my channel learn with SUJATA SAHU. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डेसिमल नंबर में आप मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे मैंने तीन क्वेश्चन लिए हैं, जैसे ये टू डिजिट का है, ये थ्री डिजिट का है, और यहाँ पे टू डिजिट का तो है, लेकिन यहाँ देखिए यहाँ पे वन वैल्यू है, यहाँ पे भी एक वैल्यू, यहाँ पे दो वैल्यू, तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक। अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चों आपको इसकी टेबल इतने बार पढ़नी है, यानी टू की टेबल सिक्स टाइम्स पढ़ेंगे आप। टू की टेबल सिक्स टाइम्स पढ़ेंगे तो क्या आएगा, टू सिक्स ट्वेल्व, ठीक। आपको ये पता है कि हमेशा जो लास्ट डिजिट होती है हम उसे यहाँ पे लिखते हैं और ये नंबर ऊपर कैरी की तरह जाता है, ठीक। अब देखो टू सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व का हमने लास्ट डिजिट लिखा टू, वन कैरी किया। टू थ्री ज़ा, अब टू की टेबल आपको थ्री टाइम्स पढ़नी है। टू की टेबल थ्री टाइम्स पढ़ेंगे तो आएगा आपके पास सिक्स, सिक्स आया। उस सिक्स में आपको ये कैरी ऐड करना है, सिक्स प्लस वन सेवन, आपने यहाँ पे लिखा सेवन, ये आपका आंसर आ गया। लेकिन अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। यहाँ पे देखिए पॉइंट लगा है, कितने डिजिट के पहले लगा है, एक डिजिट, एक डिजिट के पहले लगा है, तो हम यहाँ आंसर में वन डिजिट के पहले लगाएँगे पॉइंट, ठीक। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। थ्री की टेबल आपको सिक्स टाइम्स पढ़नी है। थ्री सिक्स एटीन, एटीन में एट लिखा, वन कैरी गया। थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ठीक। अब यहाँ काउंट करिए कितने डिजिट के पहले पॉइंट लगा है, वन टू, टू डिजिट के पहले लगा है, वन टू, काउंट करके आपको यहाँ लगाना है। आपको ये नहीं देखना कि यहाँ सिक्स लिखा है कि टू लिखा है कि थ्री लिखा है कि फोर लिखा है, नहीं, हमें सिर्फ देखना है कि कितने डिजिट के पहले हमारा पॉइंट यूज हुआ है। अब यहाँ देखिए टू की टेबल टू टाइम्स पढ़ेंगे तो क्या आएगा आपके पास फोर, और टू की टेबल फोर टाइम्स पढ़ेंगे तो आएगा एट, ठीक। ये तो इससे आपने मल्टीप्लाई किया। अब हम जब इससे करेंगे तो उससे पहले हम यहाँ पे क्रॉस लगाएँगे। सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व हुआ। लास्ट डिजिट आपको यहाँ लिखनी है और ये कहाँ जाएगा? इसके ऊपर कैरी। सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर। उस ट्वेंटी फोर में आपको वन ऐड करना है तो क्या जाएगा? ट्वेंटी फाइव। अब आप इन सबको जोड़ देंगे। फोर, आठ और दो, दस का ज़ीरो, एक कैरी, पाँच और एक छः और ये दो। ठीक? अब देखिए, वन डिजिट के पहले यहाँ पे पॉइंट लगा, वन डिजिट के पहले यहाँ पे पॉइंट लगा, तो हमारे पास टोटल कितने डिजिट हुए? टू डिजिट हो गए। तो हम यहाँ पे काउंट करेंगे वन टू, इस टू डिजिट के पहले हम यहाँ पे लगा देंगे पॉइंट। तब आपका ये आंसर कंप्लीट होता है और आप, आपका ये आंसर सही माना जाएगा। अगर आप डेसिमल नहीं यूज करेंगे तब तक आपका ये आंसर इनकम्प्लीट है। I hope आपको ये तीनों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। आप प्रैक्टिस करिए, जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेनिफिशियल है। Thank you for watching my channel.